आखिर कैसा है बॉलिवोड केंग शारुखान का बंगला क्या है केंग शारुखान के बंगले की कीमत शारुखान की बतनी गौरी खान ने खुद सजाया अपना बंगला ये तमाम सवाल आज इसलिए क्योंकि किंग खान की ही तरहा उनके बंगले को भी लेकर काफी चर्चाय होती रहती है शारुखान को भले ही सिर्फ वर्यूड का किंग कहा जाता है लेकिन इसका रास्तों ये अफर के लोगों के दिल उपर है इसलिए जो भी मुंबई जाता है वो इनके अरिशान बंगले के आगे कुछ देर के लिए सुमीद से जरूर रुपता है कि शारुखान दिख जाए ये कहना गलत नहीं होगा कि किंखान का घर उतना ही फेमस है चितना वो खुद लेकिन इसके पीछे सिर्फ शारुखान का हाथ ही नहीं बलकी पतनी गौरी खान की भी बड़ी मशक्कत है अपने आशियानों को सबसे अनोखा बनाने के लिए गौरी खान ने लगातार कई सालों तक काम किया जिसका रिजल्ट देखने के बाद बॉलिवूट की बड़े बड़े सितारों ने अपने घर को सुन्दर बनाने का जिम्मा उन्हीं सौप दिया तो चलिए आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे की शारुखान का घर मननत आखिर कितना अलिशान है सबसे पहले ये की शारुखान कहां रहते हैं बता दे शारुखान मुंबई में बांदरा स्थित 27,000 स्क्वेर फीट में फहले जो इस घर में रहते हैं उसका नाम मननत और इसकी गिंती मुंबई की मॉस्ट पॉप्यूलर टूरिस्ट प्लेस में होती है शे स्टोरी के इस घर में पाच बेडरूम, कई साले लिविंग एरिया, चिम, लाइब्रेरी, स्विमिंग पूल, प्राइवेट थीएटर समेट वो सभी मॉडरन सुमिधाई हैं जो एक इनसान चाहता है इसके अलावा शारुखान की ये सी फेसिंग प्रॉपर्टी सिक्योरिटी वॉल से चारो तरफ से खीर है अब आपके जहन में एक सवाल होगा कि आखिर इतना अरिशान बंगले की कीमत क्या होगी कुछ मीडिया लिपोर्ट की माने तो शारुखान के मुंबई सित्व बंगले मननत की कीमत लगभग 200 करोड रुपे है गौरी खान एक इंट्रिव्यू में बताया कि वो जिस तरह का घर चाहती थी वैसा तयार करने के लिए 4 साल का समय लगा बतादे साल 2016 में इस घर को आर्किटेक्ट्चर राजीव पारेक ने रेनोवेट किया और इसका इंटीरियर डिजाइन खुद गौरी खान ने आर्किटेक्ट एंड डिजाइनर कैफ फकी के साथ मिल कर गिया किंखन के लिविंग रूम इंटीरियर की बात करें तो शालुख खान के घर का लिविंग रूम आर्ट पीस डिजाइन अ फरनीशर पेंटिंग्स प्लस कारपेट बहुत आर्टिस्टिक तरीके से सजा हुआ है इससे अटैच लकडी की स्टेरकेस बनी हुई है जो इस रूम को बैडरूम से चोड़ती है ये इसे किंखन के आर्टवर्क से बहुत ही गलासी लुग देता है वहीं बैडरूम की बात करें तो किंखन का बैडरूम लगसरी तो सही माइने में लगता है इसमें स्तंग मरमर का फर्ष शांदार जुमक तीन रूम के साथ साथ कलर थीन ब्राउन और गोल्डन से मैच करते परदे और बैडिंग है इसमें सबसे ज्यादा ध्यान खीशने वाली चीज जो है वो है सोफा जोसकी बैक काफी लंबी है इस नजारा और कहीं नहीं मिलेगा एक इंट्रिव्यू में गोली खान ने बताया कि उनके खर में सबसे अच्छा उनका टैरिस इससे सिर्फ समुंदर की ही खुबसूरती ही नहीं बल्कि इससे बहुत सी चिक टेस्ट के साथ दिसाइग किया गया है यहां फरनीचर के साथ बड़े और गुम्मत समेत कई साइज और स्टाइल के गमने रखे हुए हैं जिसमें लगे पौधे इस जगह के सुन्दरता में चार च्छान लगा देते हैं तो यह थी किंग खान के आरिशान बंगले की कहनी तो हमें लगा क्यों आप सभी को शारुखान के बंगले के बारे में बताया जाए इस खबर को लेकर आपकी क्या राए हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताबर ऐसी तमाम खबरों के चुड़े रही निउस बुक के साथ